अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने वो कहावत तो सुनी ही होगी, जैसी करनी वैसी भरनी। आज मैं जो वाक़या आपको सुनाने जा रही हूँ वो मेरी दोस्त का है, जिसे सुनकर आप भी ये कहेंगे जैसी करनी वैसी भरनी। एक लड़का फेसबुक पर लड़की बनकर लड़कियों से दोस्ती करता फिरता था और उस लड़के की दोस्ती इत्तफाक से मेरी दोस्त के साथ भी हो गई। कुछ दिन यूं ही गुज़र गए। एक दिन उस लड़के ने अपनी जाली तस्वीर जो लड़की की थी वो मेरी दोस्त को सेंड कर दी और उससे कहा, तुम मुझ पर भरोसा कर सकती हो, मैं तो तुम्हारी दोस्त हूँ, तुम मुझे अपनी तस्वीर भेजो। जिस पर मेरी दोस्त ने उसे लड़की समझकर तस्वीरें सेंड कर दी। उसके एक दिन बाद ही लड़के ने फ़ोन कर कर अपनी असलियत मेरी दोस्त को बता दी। उसने कहा कि
मैं लड़की नहीं लड़का हूँ और तुम मुझसे मिलो और अगर तुम मुझसे नहीं मिली तो मैं तुम्हारी तस्वीर internet पर वायरल कर दूंगा।
जिस पर मेरी दोस्त डर गई और उसने फ़ोन बंद कर दिया। दूसरे दिन जब वो मुझसे कॉलेज में मिली तो कुछ चुप चुप सी थी। मैंने अपनी दोस्त से पूछा, क्या हुआ, तुम इतनी चुप चुप क्यों हो? जिस पर उसने मुझे अपनी सारी परेशानी बता दी और कहा, यार मैं इस मुश्किल से कैसे जान छुड़ाऊँ। जिस पर मैंने उससे कहा, तुम फ़िक्र नहीं करो, मेरे एक भाई हैं, उनसे मैं बात करती हूँ घर जाकर और फिर तुम्हें बताती हूँ क्या करना है, क्योंकि लड़के इन मामलात में काफ़ी तेज़ होते हैं। पहले तो वो घबराई, फिर उसने कहा, अच्छा ठीक है, लेकिन तुम अपने भाई से कहना किसी से इस वाक़े का ज़िक्र ना करें। जिस पर मैंने कहा, तुम परेशान मत हो, मैं अपने भाई से बात करती हूँ, वो इस मसले का हल भी निकाल देंगे। फिर हम अपने अपने घर आ गए। मैंने अपने भाई से अपनी दोस्त का सारा मसला बयान किया, जिस पर मेरे भाई ने कहा,
तुम अपनी दोस्त से कहो कि वो भी लड़के से प्यार मोहब्बत का इजहार करे और उससे मिलने की जगह मुंतखब करके मुझे बताए।
जिस पर मैंने हैरानी से कहा, भाई आप ये क्या कह रहे हैं? तो मेरे भाई ने कहा,
बस जैसा मैं कह रहा हूँ वैसे ही करो, इसके बाद मैं संभाल लूँगा सब कुछ। और अपनी दोस्त से कहना कि वो लोकेशन मुझे भी सेंड करे।
ये बात सुनकर मैं मुस्कुरा दी और सारी बात समझ गई। दूसरे दिन मैंने अपनी दोस्त को फ़ोन करके सारी सूरत हाल बताई और मेरी दोस्त भी ये सब करने को राज़ी हो गई। मेरी दोस्त ने उस लड़के को फ़ोन किया और जगह भी मुंतखब कर ली, जो कि हमारे घर से करीब तरीन ही थी। वो एक पार्क था, फैमिली पार्क था, जहाँ पर सब लोग वॉक किया करते थे। और फिर मेरी दोस्त ने मुझे फ़ोन करके सारी जगह भी बता दी और उसकी निशानी भी बता दी कि वो किस कलर के कपड़े पहनेगा और मेरी भाई को ये सब कुछ बताया।
जब पाँच बज गए तो वो भी बाग में पहुँच गई और उसने हाथ के इशारे से मेरे भाई को उस लड़के का पता बता दिया। जैसे ही मेरे भाई ने उस लड़के को देखा, अपने दोस्तों के साथ उसको घेर लिया और उसके फ़ोन छीन कर फेसबुक से सारी तस्वीरें डिलीट करवा दी और उसे इतना मारा कि उसने ये काम करने से तौबा कर ली। इसी से वो कहते हैं, जैसी करनी वैसी भरनी। किसी गाँव में एक किसान रहा करता था। उसका एक बेटा था जिसका नाम बुद्धू था। बुद्धू सारा दिन शरारतें करता रहता। सब लोग उसकी शरारतों से तंग थे। उसके हाथ में एक गुलेल रहता और उस गुलेल से वो मासूम चिड़ियों और परिंदों को भी तंग करता। एक दिन बुद्धू घूमता फिरता जा रहा था कि एक बुढ़िया ने उसको आवाज़ दी, बुद्धू बेटा, सारा दिन शरारतें करता रहता है, कभी किसी का काम भी कर दिया कर। जिस पर बुद्धू झोपड़ी के पास जा पहुँचा और उसने कहा, नानी क्या काम है बताओ मुझे। जिस पर बुढ़िया ने कहा, बेटा बरसात होके चुकी है, मेरी झोपड़ी में बहुत मच्छर आ गए हैं, सारी रात मैं सुकून से एक लम्हा भी सो नहीं पाती हूँ, तुम किसी तरह इन मच्छरों को भगा दोगे? जिस पर बुद्धू ने कहा, नानी ये तो कोई मसला ही नहीं है, मैं इनको भगाता हूँ, आप यहाँ से निकल कर बाहर बैठ जाएँ, फिर मैं इनको मिनटों में भगा दूँगा, ये मच्छर तो भगाना मसला ही नहीं। जिस पर बुढ़िया ने उसे दुआएँ देते हुए कहा, बुद्धू बेटा तुम जल्दी से ये काम कर दो, मैं यहाँ जो पेड़ है ना इसके नीचे मैं बैठ जाती हूँ। बुढ़िया पेड़ के नीचे जा बैठी। बुद्धू ने क्या किया कि बुद्धू वहाँ से किसी तरह निकला और मट्टी का तेल ले आया और पूरे झोपड़ी में मट्टी का तेल छिड़क कर आग लगा दी। आग का लगना था कि बुढ़िया चिल्लाने लगी, अरे कोई है बचाओ, मेरा सारी झोपड़ी जला दी इस शरारती बच्चे ने। गाँव वाले चीख पुकार सुनकर बुढ़िया की झोपड़ी की तरफ रवाना हो गए। जल्दी जल्दी गाँव के लोग झोपड़ी की आग बुझाने की कोशिश करने लगे। जब झोपड़ी की आग बुझ गई तो गाँव वालों ने नानी से पूछा, नानी ये सब किसने किया? जिस पर नानी ने बताया, अरे वो बुद्धू से कहा था मैंने कि मच्छरों का भगा दे, उसने तो मेरी झोपड़ी में ही आग लगा दी। तो गाँव के एक शख्स ने कहा,
नानी, आपको तो पता ही है, बुद्धू तो कितना शरारती बच्चा है, आपने उससे ऐसा काम कहा ही क्यों?
फिर गाँव के एक दूसरे शख्स ने कहा,
नानी, आप आपका ये सारा नुकसान तो हो ही चुका है, आप ऐसा करें बुद्धू के बाप के पास जाएँ और उससे अपने नुकसान का मुआवजा तलब करें।
जिस पर नानी ने कहा, हाँ ये ठीक है। और फिर नानी बुद्धू के बाप के पास पहुँची और उन्होंने सारा वाक़या सुनाया। बुद्धू के बाप ने जब ये सारा वाक़या सुना तो उसे बहुत गुस्सा आया। उसने कहा, नानी मैं आपकी झोपड़ी भी बनवा दूँगा और आपका नुकसान भी पूरा करा दूँगा, आप परेशान मत हो। और फिर वो अपने घर की तरफ चल पड़ा। किसान ने बुद्धू को बहुत अच्छी तरह पिटाई लगाई और उसको एक जगह बिठा दिया।
और कहा कि
अब कल से तुम खेतों में मेरे साथ काम पे जाया करोगे। अब तुम्हारी शरारतें बंद।
जिस पर बुद्धू ने बड़ी माफ़ियाँ मांगी और उसने कहा, बाबा मैं अब शरारतें नहीं करूँगा। किसान ने कहा,
नहीं, अब तुम मेरे साथ कल से खेतों पर जाया करोगे, मेरी मदद कराओगे और शाम में स्कूल भी पढ़ने जाओगे।
उसके बाद साथियों, बुद्धू ने तमाम शरारतें छोड़ दी और वो एक अच्छा बच्चा बन गया।